इस वीडियो में हम फ्लेश फिल के बारे में समझेंगे फ्लेश फिल के एक्सल में बहुत ज़्यादा इंपोड़न्स है यह एक्सल में हमारे काम को बहुत जल्दी कर दीता है जिससे हमारा काफी समय बच जाता है फिल हैंडल की तरह फ्लेश फिल अनुमान लगा सकता है कि आप अपनी बर्कशीट में किस प्रकार की जानकारी दर्ज करवा रहे हैं तो अब हम फ्लेश फिल की खासियत के बारे में जानते हैं तो ये हमारे पास यहां पर नेम दिये गए हैं जैसे आमित कुमार, सुरेश कुमार, रोहित सिंग ये सभी ये नेम यहां पर लिखे हुए हैं अगर हम इन नेम्स को अलग करना जाते हैं जैसे फरस्ट नेम यहां पर दिये गए हैं जैसे आमित है, सुरेश है, रोहित है इनको हमने फरस्ट नेम को अलग करना है ये काम करने के लिए हम Flash Fill का यूज़ करेंगे तो इसके लिए हम यहाँ पर First Name यहाँ पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद यहाँ पर लिखेंगे हम आमित आमित लिखा लिखने के बाद एक तो काम यह हम कीवोड की साहिता से कर सकते हैं जैसे यहां पे enter प्रेस किया, enter प्रेस करने के बाद, flash fill को हम, keyword की shortcut command, जैसे control E प्रेस करेंगे, यह देखो, control E प्रेस किया, तो यह सभी name, first name यहां पे आगे, देखो, first name जितने भी थे, आमीद, सुरेश, रोहित, यह देखो, यह सारे first name है, यहां पे आ जाएंगे, तो यह keyword के जरिये भी हम कर सकते हैं काम, इसके बाद इसको undo करते हैं, यह जैसे undo किया, आगे अगर दूसरे method से करना है, तो यह कैसे करेंगे, यहां पे home type के editing group के fill में जाएंगे, और यहां पे flash fill पे click करेंगे, यह देखो, इस तरह से हम यहां पे flash fill कर सकते हैं, अगर यहां से नहीं करना है flash fill, तो इसको undo करते हैं, यह undo किया, तो इसको अगले method से कैसी करेंगे data type पे जाएंगे यहां पर data type पे क्लिक किया data type पे जाने के बाद यहां पर data tool यहां पर दिया गया है यहां पर flash fill पे क्लिक करेंगे तो यह लिखो यह flash fill यहां से भी हो जाएगा इसके बाद है last name अगर यहां पर हम last name यह लिखने जाते है तो तो यह कैसे करेंगे, यहां पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहां पे लिखेंगे, कुमार, यह कुमार लिखा, कुमार लिखने के बाद एंटर प्रेस किया, और यहां पे फ्लेश फिल पे क्लिक किया, तो यह लिखो, लास्ट नेम यहां पे लिखा हुआ आ जाएगा, यह के बाद है बेदोर स्पेस अगर नेम ये जितने भी नेम दिये गए हैं इनको बिना स्पेस के हम लिखने जाते हैं तो ये कैसे करेंगे इसको करने के लिए यहां पे लिखेंगे आमित कुमार ये आमित कुमार लिखा लिखने के बाद यहां पे एंटर प्रेस करेंगे एंटर क्लिक करने के बाद अगर हम यह जितने नेम दिये गया है इनको अपर केस में करना है तो यह कैसे करेंगे यह करने के लिए हम यहां पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहां पर केस में लिखेंगे अमीत कुमार यह अमीत कुमार लिखा enter press किया enter press करने के बाद यहां पर flash fill पे click किया यह लिखो जितने भी है यहां पे वो अपर case में लिखे हुए आ जाएंगे अगर यही काम हम lower case में करना जाते हैं तो यह कैसे करेंगे यहां पर click किया click करने के बाद लिखेंगे यह हमने lower case में लिखा small letters में लिखा अब जब हम enter प्रेस करेंगे और यहाँ पे flesh field पे click करेंगे तो यह देखो जितने भी यहाँ पे name है यह law case में आ जाएंगे small letters में आ जाएंगे small letters में यह सारी name यहाँ पे आ जाएंगे, अगर proper case में इसको लिखने जाते हैं, यहाँ पे लिखेंगे हम अमित कुमार यह आमित कुमार हमने यहां पर लिखा लिखने के बाद enter प्रेस करेंगे enter प्रेस करने के बाद यहां पर flash field पे klick करेंगे यह देखो यह proper case में आ जाएंगी इसके बाद आगे यह sheet number 3 यहां पर klick करते हैं यहां पर यह जो name enter press करेंगे यह enter press किया और जब हम यहाँ पे flash fill करेंगे तो सभी के आगे शीरी लगा हुआ जाएगा यह दिको flash fill और जितने भी name थे सभी के आगे यहाँ पे शीरी लगा हुआ आगे तो इस प्रकार यहाँ पे हम शीरी लगा सकते हैं इसके बाद है Mr. तो अगर हम सभी name के अमीद कुमार और जब हम यहाँ पे enter press करेंगे और auto fill करेंगे तो सभी के आगे Mr. लगा हुआ नहीं आएगा यह देखो यहाँ पे flash fill किया तो यहाँ पे सभी के आगे Mr. लगा हुआ नहीं आया क्योंकि यह जो M, M है यहाँ पे second character है यहाँ यहाँ पे इसकी range को select नहीं कर र तो यहाँ पे R यहाँ से start हो रहा है तो इसको लेगा यह तो हम क्या करेंगे यह दोनों इनको नहीं लेंगे हम यह जो first अमित लिखा हुआ है second stage हम यहाँ से start करेंगे क्योंकि ना तो M यहाँ पे यह जो first में नहीं है यहाँ पे और आगे जो है R नहीं है यहाँ पे कहीं भ हम Mr. इस row में लिखेंगे यह third row में हमने लिखा Mr. Rohit Singh तो अब क्या है अब यहां पे सभी में Mr. लगा हुआ आ जाएगा यह देखो जब enter प्रेस करेंगे और यहां पे flash fill पे क्लिक करेंगे तो यह देखो सभी के आगे यहां पे Mr. लगा सकते हैं इसके बाद sheet number 4 यहां पे जाएंगे यहां पे जाने के बाद यह जो है यहां पे जैसे यह name है यहां पे first character लिखना है हमने और last name लिखना है तो first character कौन सा है यहां पे A, A के बाद कुमार लिखना है तो यह कैसे करेंगे जैसे यहां पे हमने लिखा ए इसके बाद कुमार ये लिखा लिखने के बाद enter प्रेस करेंगे और enter प्रेस करने के बाद flash fill यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये लिखो सभी का ये first character यहाँ पर आ जाएगा और इसके बाद ये last name यहाँ पर आ जाएगा इसके बाद है first character and last name first character तो ये कैसे करेंगे तो ये करने के लिए यहाँ पे a हम a लिखेंगे a के बाद space k लिखेंगे ये k लिखा ये रिखो यहाँ पे first name का first character लिखा और यहाँ पे last name का first character लिखा लिखने के बाद हम Enter press करेंगे Enter press करने के बाद जब हम Flash Flip पे जाएंगे ये लिको सभी का First Name का First Character और Last Name का First Character यहां पे आजाएंगा इसके बाद है यहां पे हमने Full Address लिखा हुआ है अगर इस Address को हम अलग करना जाते हैं जैसे यहां पे हमने के करना है Cities को यहां पे अलग करना है तो यह कैसे करेंगे यहां पे हम दिली जैसे यह सिटी लिखी हुई है इसको यहां पे लिखेंगे तो यह लिखा दिली लिखा दिली लिखने के बाद जब हम यहां पे enter प्रेस करेंगे और यहां पे हम क्या करेंगे data type के यहां पे flash fill पे जाएंगे तो यह दिखो जितनी भी cities के name है यहां पे आ जाएंगे यह दिली, रंची, हैदरवाद, इंदोर यह सभी cities यहां पे आ जाएंगे तो इस तरह से हम cities को अलग कर सकते हैं अगर हमने pin code को अलग करना है तो हम pin code को भी अलग कर सकते हैं इसके लिए हम यहां पे click करेंगे और click करने के बाद यह दिखो यह जो pin code है यह हम यहां पे लिखेंगे तो यह pin code हमने यहां पे लिखा लिखने के बाद enter प्रेस करेंगे enter press करने के बाद flash fill पे जाएंगे तो यह लेको सबी pin code यहां पे आ जाएंगे तो इस तरह से हम flash fill के जरीए pin code को लिख सकते हैं इसके बाद अगली sheet पे जाएंगे इसके बाद यह address है address में क्या है यहां पे हम age लिखेंगे जैसे age लिखे हमने यहां पे 45, 55 और यहां पे 56 यह हमने is यहां पे लिखी लिखने के बाद यहां पे जो है हम क्या है creating sentence इसका sentence create करना जाते हैं जैसे हम यह लिखेंगे यहां पे हमने यहां पे लिखा amit is is यहां पे 45 लिखा लिखने के बाद हम क्या करेंगे enter प्रेस करेंगे enter प्रेस करने के बाद flash fill पे जाएंगे तो flash fill पे जाने के बाद यह देखो सुरेश कुमार इसकी 55 है तो यहां पे आ जाएगा सुरेश is 55 इसके बाद रॉईस सिंग इसकी 58 है यहां पे 58 आ गया इसके बाद बलवान शर्मा इसकी है 66 तो यहां पे यह 66 आ इसके बाद अगली sheet को open करेंगे sheet number 7 यहां पर क्या करेंगे हम यह date का format दिये गया है अगर हम इसमें से day को अलग करना जाते हैं यह day है यह month है और यह year है तो day को कैसे अलग करेंगे यहां पर हम लिखेंगे 11 11 लिखा 11 लिखने के बाद enter प्रेस किया enter प्रेस करने के बाद flash फिल पर गए तो यह देखो सभी की date यहां पर अलग होगी यह जो date थी यहां पर आगे है इसके बाद क्या है आगे है month अगर हम month को अलग करना जाते हैं तो यह month यहां पर लिखा हुआ है 10 इसके बाद enter प्रेस क करने के बाद flash fill पे गए तो ये month सभी यहां पे आ गए इसके बाद आगर हम यहां पे year को अलग करना जाते हैं तो हम कैसे करेंगे यहां पे लिखेंगे 2019 यह यहां पे लिखा लिखने के बाद enterprise किया और enterprise करने के बाद flash फिल पे गए तो ये लिखो सारे year यहां पे अलग हो जाएंगे इसके बाद अगर हम यह switch करना जाते हैं जैसे यहां पे month पहले लिखना है उसके बाद date लिखनी यह उसके बाद year लिखना है तो यह कैसे करेंगे यहां पे switch करेंगे इसको तो यह करने के लिए हम यहां पे 10 लि बाद flash fill पे जाएंगे ये लिखो सारी यहां पे date यहां पे आ जाएगी तो इस तरह से हम इसको switch कर सकते हैं date को इसके बाद आगे sheet number 8 पे जाएंगे इसके बाद यहां पे mobile number दिये गया है आगर इस mobile number का यहां पे हम format change करना जाते हैं इस column में तो यह कैसे करेंगे यहां पे हमन लिखना है heading में plus 91 यह लिखा enter प्रेस किया तो यह देखो यह number में change है लेकिन इसको यहां से delete करते हैं पहले क्या करेंगे हम यहां पे यहां पे इसको text में convert करेंगी यह हमने select किया select करने के बाद यहां पे number है यहां पे text में click करेंगे यह text अब यहां पे हम लिखेंगे plus 91 य लिखा, लिखने के बाद यहां पर click किया तो यह लीखो यह text में change हो गया है, अब क्या है इसका format हमने change करना है, जैसे यहां पर 3 digits पहले आने चाहिए, उसके बाद 4 digits यह अलग करने हैं, इसके बाद 3 digits यह अलग करने हैं, तो यह कैसे करेंगे, यहां पर हम लिखेंगे, प्लस 9 one ये लिखा लिखने के बाद space इसके बाद 3 digits 9, 8, 4 लिखने के बाद space इसके बाद 4 digits लिखेंगे 5, 6, 8, 9 ये लिखा ये 4 digits आगे इसके बाद 3 digits चाहिए फिर space फिर हमने 4, 2, 1 यह लिखा लिखने के बाद enter प्रेस करेंगे enter प्रेस करने के बाद data type पे जाएंगे और यहां पे flash fill करेंगे तो यह लिखो सभी यह अलग format में यह बनके आगे तो इस तरह flash fill के जरीए हम इसको fill कर सकते हैं इसके बाद आगे करेंगे हम sheet number 9 यहां पे यह address दिये गया है इस address की हमने क्या करना है email id यहां पे create करने ही है तो यह काम कैसे करेंगे यहां पे click करेंगे click करने के बाद हम यहां पे लिखेंगे आमीद कुमार लिखा लिखने के बाद यह number type करेंगे 1566 यह number type किया type करने के बाद add the rate of sign लगाएंगे यहाँ पे लगाया लगाने के बाद host name लिखेंगे host name यहाँ पे हमने लिखा gmail.com यह host name लिखा लिखने के बाद enter press करेंगे enter press करने के बाद data type पे जाएंगे और e-mail पे जाएंगे यह लेको सबी की email ID यहां पे बनके आ जाईगे यह दिखो आमित कुमार इसकी यहां पे आगी है सुरेश कुमार इसकी यहां पे आगी है रोहित सिंग इसकी email id यहां पे बनके आगी है तो जितने भी यहां पे name लिखे हुए है सभी की email id यहां पे बनके आगी तो इस तरह से हम flash fill के जरिए यह email id create कर सकते हैं तो flash fill यहां पे तब ही काम करता है जब यह column आपस में जूड़े हों अगर यहां पे कोई blank column है तो यह flash fill काम ने करेगा suppose करो यहां पे कोई blank column यहां पे बनाते हैं हम यहां पे insert करते हैं insert column यहां पे insert किया हमने यह हमने blank column यहां पे insert कर दिया insert करने के बाद जब हम यहां पे अगले column में यहां पे email id में यहां पे flash fill यूज़ करेंगे तो यह flash fill यहां पे काम नहीं करेगा क्योंकि flash fill तभी काम करता है जब यह column आपस में जुड़े हो तो अब देखो यहां पे हम कुछ लिखेंगे जैसे email id बनाएंगे आमीत कुमार कुमार लिखा इसके बाद 1566 यह लिखा लिखने के बाद enter प्रेस करेंगे और इसके बाद flash fill यहां पे जाएंगे तो यह देखो यहां पे यह flash fill नहीं आएगा क्योंकि यह जो column है आपस में जुड़े नहीं है तो flash fill तब ही काम करता है जब column आपस में जुड़े हो तो इस वीडियो में हमने flash fill के बारे में detail में समझा अगर आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगी तो please subscribe my channel धन्यवाद